किसान भाइयों, आप सब लोगों का फिर से एक बार Phulse Farm House पे स्वागत है। तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि जो अपने जो फार्मर भाई लोग जो है एग्रीकल्चर लैंड में बहुत सारे जो एग्रीकल्चर इक्विपमेंट है, हम वो परचेस करते हैं। एंड वो जो एग्रीकल्चर इक्विपमेंट है, वो परचेस करने के बाद में जब हम उसको परचेस कर रहे होते हैं तो उसके ऊपर कुछ वारंटी होती है। एंड हम वो उतना फोकस नहीं करते हैं कि उसके ऊपर वारंटी है या नहीं है, और वारंटी है तो कितने दिनों की है, और वारंटी होने के बाद में हम वो डॉक्यूमेंट जो है, उसके जो इनवॉइस जो है, कागजात जो है, उसके कागज़ जो है, पर्ची जो है वो लेके साथ में नहीं रखते हैं। अच्छे से घर पे संभाल के रखना चाहिए, बट अपन उसकी केयर नहीं करते हैं। छः महीने के अंदर अगर कुछ मटेरियल्स के ऊपर छः महीने की वारंटी रहती है, किसी के ऊपर वन ईयर की वारंटी रहती है, एंड अगर वो डॉक्यूमेंट नहीं हो तो बाद में प्रॉब्लम आता है। और हम क्यों बता रहे हैं कि जैसे हम लोग, आपको पता है कि हम फार्म पे थे लास्ट सैटरडे संडे, तो फार्म पे जो मैंगो ट्री प्लांटेशन है उसको फवारनी करने का प्लान कर रहे थे। और हमारे पास जो फवारा है जो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर चार्जिंग के ऊपर चलता है, वो एक बार चार्जिंग हो गया तो अपन फार्म के लिए यूज़ कर सकते हो, आप हमारे किसान भाइयों को पता है वो। तो वो जो है वो लेके हम उसमें फुल चार्जिंग किया उसको, पूरा ग्रीन दिख रहा था वो, एंड फिर हम लोग उसके अंदर पूरा जो फर्टिलाइज़र्स है वो डाल के रेडी करके हम लोग चले गए फार्म में ये करने के लिए कि उसको फवारनी करने के लिए, बड़ो फवार चल ही नहीं रहा है। फिर हमने वापस चार्जिंग को लगाया, फिर चला के दिखा तो फिर चल रहा है। फिर हमने सोचा चलो चार्जिंग ख़त्म हुई होगी या चार्ज नहीं हुआ होगा, फिर से वापस रख दिया, फिर वापस स्टार्ट किया, सेम हालत थी। फिर हम लोग जो एग्रीकल्चर ये इक्विपमेंट का जो शॉप रहता है, दुकान, वहाँ पे चले गए, उससे पूछा तो उसने कहा कि बोला बैटरी कब डाली थी, तो डबल बैटरी वाला है वो, बैटरी कब डाली थी? तो हमने कहा कि यार पाँच छः महीने हुए होंगे। बोले इसकी पर्ची लेके आओ एंड उसमें छः महीने की वारंटी रहती है तो आपको नया बैटरी मिल जाएगा। तो फिर वापस वही दिक्कत कि हमारे फार्मर भाई लोग जो है वो पर्ची है या नहीं है, यहाँ से शुरुआत चालू। फिर पता चला कि वो दुकानदार से पर्ची ली ही नहीं थी, उसने दिया ही नहीं था। तो बताओ अभी अभी वो कहता है पर्ची लेके आओ, ये कहते हैं कि पर्ची दिया नहीं था। चौदह सौ रुपये का वो पंप, चौदह सौ रुपये की बैटरी है वो, और डबल बैटरी का था वो। तो फिर बोला कि नहीं, बोला आपने ये जो पर्ची है वो लेके संभाल के रखनी चाहिए, हमारे पास नहीं होती है वो, अगर वो पर्ची नहीं है तो हम आपको वारंटी नहीं दे सकते हैं।
फिर उसे बात करके फिर बोला कि ठीक है, आप इस बार रख दो। जो कंपनी का आदमी है वो आएगा, वो देखेगा और नंबर से वो चेक करेगा बैटरी के ऊपर कि अगर वारंटी में है तो आपको रिप्लेस करके मिल जाएगा। नहीं है तो आपको चौदह सौ रुपये पे करके वो बैटरी डलवाना पड़ेगा। तो कहने का मीनिंग ये है कि आप जब भी ऐसे कोई अपने एग्रीकल्चर फार्म पे काम करने के लिए एक फवारा का एग्जांपल है, बाकी कुछ भी ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जो आप ले रहे हो मार्केट से तो उस इंस्ट्रूमेंट की जो वारंटी है वो आप पूछा करो। अगर वारंटी है तो उसका इनवॉइस लो, उसके डॉक्यूमेंट लो, कागजात लो उसके आपके पास रखो कहीं पे सेफ घर पे, ताकि बाद में छः महीने के अंदर अगर ऐसे इक्विपमेंट का कुछ हो गया तो हमारे किसान भाइयों का वापस वही नुकसान ना हो जाए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है, फार्म पे यूज़ भी होता है, कब चले या ना चले कुछ कह नहीं सकते हैं। तो उस केस में अगर वारंटी है तो एटलीस्ट हमें आ, उसका रिप्लेसमेंट मिल सकता है। तो आ, हमने दे तो दिया है, अभी अभी देखते हैं कि आ, उसका जो आ, बंदा है कंपनी का वो आके चेक करेगा और फिर बता देगा इधर मिल सकता है नहीं मिल सकता है। अगर वो नहीं बोला, कुछ उसके पास डिटेल नहीं मिले उससे, तो फिर हमें वापस नया डालना पड़ेगा। और अगर वो पर्चे मिल जाए तो हो सकता है कि उसका रिप्लेसमेंट मिल जाएगा अगर छः महीने के अंदर अगर हो चुका है बैटरी डाल के तो। क्योंकि यार सब्जेक्ट पैसों का है नहीं है कि चौदह सौ रुपये का बैटरी है या आ, सस्ता है महंगा है, वो अलग बात है। बट एक जो अवेयरनेस होना चाहिए कि ऐसे अगर हमारे एक किसान भाई का चौदह सौ रुपये अगर आप कंसिडर करोगे तो सब किसान भाइयों का इकट्ठा करोगे तो कितना हो जाएगा। तो इसीलिए ये जो अवेयरनेस है वो ज़रूरी है कि हमारे किसान भाइयों को भी ये सब चीज़ें मालूम होना ज़रूरी है कि मार्केट से कभी भी कोई ख़रीद लेते हो, कुछ सामान ख़रीद रहे हो जो ज़्यादा दिन टिकने वाला है तो उसके ऊपर वारंटी है या नहीं इसकी इंफॉर्मेशन ले लो। एंड अगर उसके ऊपर वारंटी है तो उसकी पर्ची लेके कागजात लेके उसको संभाल के कहीं घर में रख दो, क्योंकि बाद में अगर ऐसे कुछ प्रॉब्लम हो गया तो आपको वो बराबर वो दुकानदार आपको पर्ची मांगेगा एंड आपको वो पर्ची दिखानी पड़ेगी। और आपके पास पर्ची है तो आपको उसका रिप्लेसमेंट मिल जाएगा, और आपके पास पर्ची नहीं है तो आपको रिप्लेसमेंट नहीं मिल जाएगा। तो इसीलिए सोचा कि सब फार्मर भाइयों को एक बार रियलाइज़ करा दूँ, एक बार वापस से बता दूँ कि जो हम जिस प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं तो हमारे किसान भाई भी उस प्रॉब्लम में ना फंसे। तो अगर कुछ ऐसे सामान ले रहे हो, लिया है तो उसकी पर्ची निकालो और संभाल के रखो, क्योंकि वारंटी के अंदर आपको उसका बेनिफिट हो जाएगा। धन्यवाद किसान भाइयों, बने रहिए Phulse Farm House के साथ में। ऐसे ही हमारे जो रियल एक्सपीरियंस है, जो हम खुद करते हुए हमें जो प्रॉब्लम्स हो रहे हैं और उस प्रॉब्लम से आप लोगों को क्या सीख मिलनी चाहिए और आपने क्या सीखना चाहिए, और आप ऑलरेडी सीख चुके हो तो और बढ़िया है। बट जिन हमारे जैसे नए किसान भाई है जो फार्मिंग में कुछ और करना चाहते हैं और वो करते हुए भी उनको ऐसे अगर प्रॉब्लम आएँगे तो उनके लिए ये बहुत अच्छा होगा कि वो भी ऐसी केयर कर ले। धन्यवाद।